Hello student, my name is Seema Yadav और आज अपन बात करने वाले हैं एक और नए इम्यूनोलॉजी के लेक्चर फाइव की, ठीक है। देखो अपन ने अभी तक क्या पढ़ लिया था, अपन ने अभी तक इम्यूनोलॉजी में एंटीजेंस पढ़ लिए थे, antibodies पढ़ ली थी और antibodies की बेसिक स्ट्रक्चर पढ़ ली थी, ठीक है। बेसिक स्ट्रक्चर पढ़ने के बाद में अपन क्या पढ़ रहे थे कि क्लासिफिकेशन क्या होता है, ठीक है। क्लासिफिकेशन मैंने बताया था पांच टाइप का होता है। क्लासिफिकेशन कितने टाइप का होता है? पांच टाइप का होता है। अब देखो पांचों टाइप में अपन वन बाई वन करके सारे Immunoglobulins पढ़ रहे थे। अपन ने पढ़ी थी आईजीएम पिछली क्लास में, ठीक है, और आज अपन पढ़ेंगे IgG टाइप की एंटीबॉडी क्या होती है। देखो पहले अपन थोड़ा सा रिवाइज कर लेते पीछे का कि आईजीएम टाइप की जो एंटीबॉडी थी वो कैसी होती है, ठीक है। देखो आईजीएम टाइप की antibody third most abundant immunoglobulin होती है अपनी। जनरली कहाँ प्रेजेंट होती है? अपने ब्लड के अंदर प्रेजेंट होती है। जनरली कहाँ प्रेजेंट होती है? अपने ब्लड में। और ब्लड में जब प्रेजेंट होती है आईजीएम तो पेंटामर स्ट्रक्चर में प्रेजेंट होती है। कैसी होती है? पेंटामर स्ट्रक्चर, मतलब पांच मोनोमर यूनिट आपस में जुड़ती है, ठीक है, किसके थ्रू? ज्वाइनिंग चेन के थ्रू जुड़ती है और क्या बनाती है? पेंटामर स्ट्रक्चर की बनाती है, ठीक है। यहां तक पढ़ लिया था। फिर अपन ने देखा था कि जो अपने इम्यून सिस्टम का जो रेस्पॉन्स होता है किसी भी बैक्टीरिया या फॉरेनर पार्टिकल के प्रति, तो वो फर्स्ट इम्यून रेस्पॉन्स कौन करता है? अपनी आईजीएम टाइप की एंटीबॉडी करती है। ये भी अपन ने पिछली क्लास में पढ़ लिया था, ठीक है। नेक्स्ट था कि जो आईजीएम होती है, ठीक है, वो सीरम में तो कैसी होती है? पेंटामर में, लेकिन वो एक और रूप में पाई जाती है जिसको बोल रहे थे अपन बीसीआर, ठीक है। एक और रूप में पाई जाती है जिसको क्या बोल रहे थे अपन? बीसीआर, बी सेल रिसेप्टर। मतलब कि बी सेल्स की जो सरफेस है, ठीक है, उसके ऊपर कोट होता है किसका? आईजीएम एंटीबॉडी का, उसी को बोलते हैं बी सेल्स रिसेप्टर। अब देखो कोई भी बैक्टीरिया जब आएगा, ठीक है, तो वो जो आईजीएम एंटीबॉडी है वो क्या करेगी? उसके लिए रिसेप्टर का काम करेगी। अरे कोई भी बैक्टीरिया उसको देख के उसकी तरफ आता है, इसका मतलब है वो उसके लिए रिसेप्टर का काम करती है, ठीक है। तो आईजीएम एंटीबॉडी बीसीआर के रूप में जो भी एंटीजन है उसके लिए रिसेप्टर का काम करती है।
यहाँ तक सबको समझ आ गया था। अब देखो जो आईजी अपनी एक थी सीरम आईजीएम, एक थी बीसीआर आईजीएम। जो आईजीएम है एज ए बीसीआर वो हमेशा मोनोमर फॉर्म में प्रेजेंट होती है। कौन सी फॉर्म में प्रेजेंट होती है? मोनोमर। तो दो चीज समझ आई आईजीएम के बारे में कि मोनोमर फॉर्म में प्रेजेंट होती है और किसमें, बीसीआर के रूप में मोनोमर, और जो अपनी पेंटामर है वो होती है ब्लड में। यहाँ तक पढ़ लिया था सबने, ठीक है। फिर अपन देख रहे थे कि अपनी बॉडी में कैसे एंटर करती है, कैसे सेल मैक्रोफेजेस माइक्रोफेजेस इकट्ठा होके एक पैथोजन को एंगल्फ करते हैं, ये चीज अपन ने सबने पढ़ ली थी, ठीक है। नेक्स्ट था अपना कि मैंने बताया था कि आईजीएम टाइप की एंटीबॉडी कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन्स को एक्टिवेट करती है, कॉम्प्लीमेंट सिस्टम को एक्टिवेट करती है। अब देखो कॉम्प्लीमेंट्स क्या होते हैं, कॉम्प्लीमेंट्स अपने प्लाज्मा में प्रेजेंट होते हैं कुछ प्रोटीन्स। मैंने बताया था कि वैसे तो सी वन से सी ट्वेंटी तक होते हैं, लेकिन अपने सी वन से लेके सी नाइन तक अपने इम्यून सिस्टम में काम आते हैं, ठीक है। अब देखो कॉम्प्लीमेंट्स अभी प्लाज्मा में या इनएक्टिव फॉर्म में प्रेजेंट है, लेकिन जब क्या होता है कि एक आईजीएम टाइप की एंटीबॉडी बैक्टीरिया को या बाइंड कर लेती है, बैक्टीरिया पैथोजन वायरस अगर उसको बाइंड कर लेती है, ठीक है, बाइंड कौन कौन से पोर्शन से करती है, अपने एफ ए बी पोर्शन से करती है, बाइंड करती है एफ ए बी पोर्शन से, बचा हुआ कौन सा है अपना एफसी पोर्शन। तो जैसे ही बाइंड करी एफसी पोर्शन अपनी टेल हिलाना स्टार्ट करता है, और टेल जब हिलती रहती है तो अपने प्लाज्मा के पास मैसेज आता है, अपने कॉम्प्लीमेंट्स के पास मैसेज आता है कि तुम्हें एक्टिवेट होना है, और धीरे धीरे आ आके एक दूसरे के ऊपर चिपकते जाते हैं, और चिपकते जाके लास्ट में क्या करते हैं, वो बैक्टीरिया की जो सरफेस है या जो मेम्ब्रेन है उसमें पोर्स बना देते हैं, और क्या करते हैं, पोर्स बन गए तो जो सेल के जो सबस्टांसेज है वो बाहर आ जाएंगे, ठीक है, बाहर आ जाएंगे तो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज क्या हो जाएंगे, स्टॉप हो जाएंगे, और एक बैक्टीरिया क्या हो जाएगा, किल हो जाएगा। यहाँ तक अपन ने पढ़ लिया था आईजीएम। देखो आज अपन स्टार्ट करेंगे आईजीजी। आ, अभी देखो सबको ये हो रहा होगा कि अपन को नोट्स नहीं मिल रहे इस चीज के, ठीक है। मैं फेयरली नोट्स समझाऊंगी बकायदा पीडीएफ बना के सबको, ठीक है, पूरे ऑल टाइप ऑफ क्लासिफिकेशन। अभी अपन रफली पढ़ रहे हैं, लेकिन याद रखना जब तुम्हारे जैसे सेकंड ईयर वालों के, ठीक है, सेकंड ईयर वालों को थ्योरी लिखनी पड़ती है, ईएसआईसी वालों को तो एक कॉन्सेप्ट क्लियर करना है, लेकिन जो सेकंड ईयर वाले बच्चे हैं उनको क्या करना है, थ्योरेटिकल भी उनके लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये जो रफली मैं बताती हूँ, ठीक है, उसको और जो फेयर मतलब जो लैंग्वेज या थ्योरेटिकल पार्ट अपन पढ़ेंगे इन antibodies का, वो तुम्हें दोनों एग्जाम में करके आना है, ठीक है, क्योंकि रफली अपन डायग्रामेटिक समझते हैं और डायग्राम्स बनाना मोस्ट इंपोर्टेंट होता है अपने एग्जाम्स के अंदर, ठीक है। तो तुम्हें ये चीज ध्यान रखनी है, चिंता करने की जरूरत नहीं है कि हमें नोट्स नहीं मिले, नोट्स में बकायदा पीडीएफ से वन बाई मतलब एक एक लाइन समझाऊंगी तुम लोगों को, ठीक है। तो अपन बिना देरी करे हुए स्टार्ट करते हैं अपने आईजीजी टाइप की एंटीबॉडी, ठीक है। देखो आईजीजी टाइप की antibody अपनी मेजर सीरम इम्यूनोग्लोबुलिन होती है, ठीक है, मेजर सीरम इम्यूनोग्लोबुलिन होता है। और याद रखना ये होती है फर्स्ट मोस्ट अबंडेंट इम्यूनोग्लोबुलिन, सबसे ज्यादा पाई जाने वाली अपने सीरम में है IgG टाइप की एंटीबॉडी है, मेजर सीरम इम्यूनोग्लोबुलिन या फर्स्ट मोस्ट अबंडेंट इम्यूनोग्लोबुलिन, ठीक है। अब देखो ये क्या करती है, 80% बनाती है पार्ट, 80% टोटल सीरम इम्यूनोग्लोबुलिन्स का, ठीक है, टोटल सीरम इम्यूनोग्लोबुलिन्स का 80% पार्ट बनाती है अपनी, जो भी अपनी IgG टाइप की एंटीबॉडी है, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट पॉइंट, देखो सबके सब रफली पॉइंट वाइज नोट करते जाना। अगर हिंदी मीडियम वाले हैं तो इसको लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं, सबको आता है इतना तो, कि जो अपनी IgG होती है वो मेजर सीरम इम्यूनोग्लोबुलिन होती है, अपने टोटल इम्यूनोग्लोबुलिन का 80% पार्ट बनाती है सीरम में, ये सब तो लिख ही सकते हो तुम लोग, ठीक है। अब देखो यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट अपन पढ़ते हैं कि जो IgG टाइप की एंटीबॉडी है, ठीक है, मैंने बताया था IgG टाइप की एंटीबॉडी तुम्हारे इम्यून रेस्पॉन्स का सेकेंडरी रेस्पॉन्स करती है, ठीक है, रेस्पॉन्सिबल होती है ये किसके लिए, ठीक है, responsible for secondary immune response, secondary immune response, ठीक है। ये चीज याद रखना कि ये रेस्पॉन्सिबल होती है अपने सेकेंडरी इम्यून रेस्पॉन्स के। मैंने बताया था कि जब सेकंड बार अपनी IgG टाइप की, जब भी इम्यून सिस्टम में कोई भी फॉरेनर पार्टिकल सेकंड बार आता है तो कौन से टाइप की एंटीबॉडी बनती है तुम्हारे, कौन से टाइप की एंटीबॉडी बनती है, IgM टाइप की एंटीबॉडी बनती है। अब देखो सेकंड बार बन रही है, मैंने बताया था कि बहुत ही हाई उसके अंदर होती है, बहुत ज्यादा मात्रा में ये बनती है उस वक्त, ठीक है। अब देखो कि अपनी जो IgG टाइप की एंटीबॉडी होती है, अपन कह सकते हैं कि ये परसिस्ट होती है फॉर लॉन्ग टाइम, in serum, ठीक है, मतलब कि बनने के बाद में बहुत लंबे समय तक प्रेजेंट होती है अपने सीरम के अंदर, ठीक है, क्योंकि सेकेंडरी रेस्पॉन्स के बाद में बनती है और बहुत ज्यादा बनती है। मतलब ये कह सकते हैं कि जब भी कोई इन्फेक्शन होता है अपनी बॉडी के अंदर तो आईजीजी टाइप की एंटीबॉडी बनती भी लेट है, क्योंकि पहले कौन बन रही है, आईजीएम, बनती भी लेट है और बचती भी है लंबे समय तक, ठीक है, ये चीज याद रखना, बनती भी लेट है और बचती भी लंबे समय तक है, ठीक है, ये पॉइंट समझ आ गया। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है कि ये भी किसका काम करती है, न्यूट्रलाइजेशन का काम करती है, ठीक है, किसका काम करती है, न्यूट्रलाइजेशन का काम करती है, ठीक है। देखो न्यूट्रलाइजेशन का मतलब क्या है, मैंने कल भी बताया था कि जैसे ये कोई भी सेल है, अभी क्या है ये लाइव है, ठीक है, कोई भी सेल है, अभी क्या है ये लाइव है, यहाँ पे कोई भी ये आ रहा है वायरस, ये हो सकता है वायरस, बैक्टीरिया या टॉक्सिन, कुछ भी टॉक्सिन हो सकता है, ठीक है, ये इस सेल की तरफ आ रहे हैं। अभी ये जो आईजीजी टाइप की एंटीबॉडी है, इससे पहुंचने से पहले ही इसको बाइंड करके क्या काम करेगी, यहाँ पे किल करने का काम कर देगी। तो बताओ सेल यहाँ पे कैसी रही, लाइव थी और यहाँ पे लाइव ही रही, ठीक है, सेल यहाँ पे लाइव थी और यहाँ पे क्या रह रही है, अभी भी लाइव ही है, ठीक है। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं कि बैक्टीरिया, वायरस या टॉक्सिन्स को सेल तक पहुंचने से पहले ही किसी एंटीबॉडी द्वारा न्यूट्रलाइज कर देना, ठीक है, उसी को, उसको ब्लॉक कर देना, उसी को बोलते हैं अपन न्यूट्रलाइजेशन। और ऐसी एंटीबॉडी को बोलते हैं ब्लॉकिंग antibodies, ठीक है, ब्लॉक करने वाली को बोलते हैं ब्लॉकिंग antibodies, ठीक है। ये चीज समझ आ गई कि आईजीएम। अब देखो मैंने बताया था कि न्यूट्रलाइजेशन प्रोसेस आईजीजी भी करता है और आईजीएम भी करता है, और मैंने ये भी चीज बताई थी कल कि जो भी मतलब आईजीजी और आईजीएम के बहुत सारे पॉइंट सिमिलर होते हैं एक दूसरे के, जैसे कि वो फर्स्ट रेस्पॉन्स करता है और ये सेकंड रेस्पॉन्स करता है, ठीक है, तो सिमिलर बहुत सारे वर्ड्स होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अपन, समझ आ गया न्यूट्रलाइजेशन कैसे करते हैं, ओके, ठीक है। नेक्स्ट है कि अपनी जो आईजीजी टाइप की एंटीबॉडी होती है, आईजीजी रेस्पॉन्सिबल होती है, responsible for activation of activation of complement system. याद रखना कि ये भी क्या करती है, कॉम्प्लीमेंट सिस्टम को एक्टिवेट करती है बाय क्लासिकल पाथवे। कल भी समझाया था कैसे करती है, चलो आज एक बार और समझ लेते हैं कि अपने जो कॉम्प्लीमेंट्स होते हैं वो कैसे एक्टिवेट है। मान लो कि ये कोई भी बैक्टीरिया है, ठीक है, और इसके एपिटॉप्स से, यहाँ पे मान लो एपिटॉप्स प्रेजेंट है, वहां से एक एंटीबॉडी ने इसको बाइंड कर रखा है, ठीक है, इसको पकड़ रखा है, एंटीबॉडी को बाइंड कर रखा है। अभी यहाँ पे अपना सीरम प्रेजेंट या सॉरी प्लाज्मा प्रेजेंट है, जहां पे प्रेजेंट अपने कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन्स, यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन से ये अभी इनएक्टिव फॉर्म में है, ठीक है, कैसे फॉर्म में, इनएक्टिव फॉर्म में। अभी देखो जैसे ही ये कॉम्प्लेक्स बन गया तो ये क्या करेगा, अपनी टेल हिलाएगा और यहां जाता है इसके पास मैसेज। क्या जाता है यहाँ पे, मैसेज जाता है कि तुम एक्टिवेट होके आओ, ठीक है। और यहाँ पे ये आते हैं और आ आके यहाँ पे जुड़ जाता है, ठीक है, यहाँ पे आ आके क्या हो जाते हैं, यहाँ पे जुड़ जाते हैं, C one, C two, C three ऐसे करके सी नाइन तक होता है। और लास्ट वाला जो नाइन होता है उसकी शेप ड्रिल मशीन जैसी होती है। वो क्या कर सकता है कि सारी बैक्टीरियल सेल में यूं पोर्स बना देगा। जब ये पोर्स बना देगा तो ये क्या होगा, बाहर आएंगे, सबस्टांस निकल निकल के क्या आएंगे, बाहर आएंगे। और सबस्टांस निकल निकल के बाहर आएंगे तो इसके अंदर तो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज ही नहीं होंगी, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज ही क्या हो जाएंगी, यहाँ पे स्टॉप हो जाएंगी। ये चीज समझ आ गई सबको? देखो आराम से पढ़ा रही हूँ, बिल्कुल धीरे धीरे, बिल्कुल समझते हुए कि हाँ कॉम्प्लीमेंट्स ऐसे होते हैं, कॉम्प्लीमेंट प्रोटीन्स होते हैं जो प्लाज्मा में प्रेजेंट होते हैं, ये चीज याद रखना। वैसे ही वो इनएक्टिव फॉर्म है, वो तभी काम करती है जब उनका एक्टिवेट करा जाए, ठीक है, जब उनको एक्टिवेट करा जाए। तो ये कौन सी एंटीबॉडी करती है अपनी आईजीजी। मैंने कल भी बताया था कि ये जो एंटीबॉडी है ये हो सकती है आईजीजी और आईजीएम। याद रखना आईजीजी और आईजीएम स्पेसिफिक होते हैं, और एक और एंटीबॉडी होती है अपनी आईजीए, बट ये दोनों क्लासिकल पाथवे के द्वारा करती है, तो ये अल्टरनेटिव पाथवे के द्वारा करती है, जो अपन बाद में पढ़ेंगे जब कॉम्प्लीमेंट्स पढ़ेंगे, ठीक है। कॉम्प्लीमेंट सिस्टम से नाम से तुम्हारे अलग से टॉपिक है, यहाँ तक समझ आ गया? ओके ठीक है। देखो ये हो गया। अब देखो एक और मेन चीज बची है कि जो तुम्हारी आईजीजी है वो सीरम में कैसी फॉर्म है, एक ही देखो एक ही जगह पाई जाती है। जैसे सारी antibodies अलग अलग होती है, जैसे आईजीएम दो टाइप से थी, बीसीआर के रूप में और सीरम में, ठीक है। तो ये सीरम में ही प्रेजेंट होती है और एक ही फॉर्म में प्रेजेंट होती है, मोनोमर फॉर्म में। कैसी फॉर्म में? मोनोमर या बाई बाईवेलेंट, बाईवेलेंट, ठीक है। कह सकते हैं कि जो अपनी आईजीजी होती है वो मोनोमर होती है और कैसी होती है, बाईवेलेंट होती है, मतलब ऐसी स्ट्रक्चर होती है, सिर्फ एक ही मॉलिक्यूल होता है। ये दो एंटीजन बाइंडिंग साइट है, इसलिए बोला बाईवेलेंट, एक साथ दो एंटीजन को क्या कर सकती है, ये बाइंड कर सकती है, ठीक है। यहाँ तक समझ आ गया। अब देखो इसका एक स्पेसिफिक फंक्शन है जो तुम्हें याद रखना, इसका क्या है, एक स्पेसिफिक फंक्शन है जो तुम्हें याद रखना है कि ये क्या कर सकती है, कैन क्रॉस द प्लेसेंटा। क्या कर सकती है, प्लेसेंटा को क्रॉस करते हुए ये मदर से फीटस में जा सकती है। अब तुमसे पूछे कि कौन सी एंड कौन कौन सी Antibodies मदर से फीटस में जा सकती है या मैटरनल एंटीबॉडी होती है, तो एक चीज का याद रखना कि only one type of antibody like IgM, ठीक है, या सॉरी अपनी आईजीएम, ठीक है, वो क्या करती है, प्लेसेंटा को क्रॉस करते हुए मदर से फीटस में आ सकती है, ठीक है। अब देखो कैसे आती है, उसको समझते हैं एक डायग्राम से, ठीक है। ओके, देखो मान लो ये है अपना, ये है फीटस, ठीक है, ये क्या है, फीटस, ओके, और ये है अपना प्लेसेंटा। यहाँ पे ये क्या प्रेजेंट है अपना, प्लेसेंटा प्रेजेंट है, ठीक है। अब देखो प्लेसेंटा के ऊपर यहाँ पे क्या प्रेजेंट होंगी, प्लेसेंटल सेल, अरे यहाँ पे प्लेसेंटल सेल भी प्रेजेंट होंगी, ठीक है। यहाँ पे क्या प्रेजेंट होंगी, यहाँ पे प्लेसेंटल सेल प्रेजेंट होंगी यहाँ पे सेल के सरफेस के ऊपर। आप लिख सकते हैं कि ये अपना प्लेसेंटा है, ठीक है, ये क्या है, प्लेसेंटा है, ठीक है। अब देखो ये प्लेसेंटा है और ये मदर का पेट है, और मान लो ये मदर का पेट है और ये प्लेसेंटा और बेबी है, ठीक। अब देखो ये मदर है, और मदर के ऊपर क्या प्रेजेंट है? IgG antibody. कौन सी एंटीबॉडी है? IgG antibody प्रेजेंट है मदर के उसके अंदर, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये जो प्लेसेंटल सेल है उसके ऊपर कुछ रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। प्लेसेंटा के ऊपर कुछ क्या प्रेजेंट होते हैं यहाँ पे? रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं, जिनको बोलते हैं अपन FcRn। क्या बोलते हैं जिनको? FcRn। अब देखो FcRn का मतलब क्या होता है, यहाँ पे FcRn का मतलब है, N का मतलब है यहाँ पे neonatal receptors, neonatal receptors of Fc portion of IgG antibody. ये लाइन सब ध्यान रखना क्या लिखी है मैंने, ठीक है, कि FcRn present होती है अपनी, ये है प्लेसेंटल सेल सरफेस, या मैं ऊपर लिख सकती हूँ, सॉरी, ठीक है, मैं लिख सकती हूँ यहाँ पे कि ये होती है अपनी प्लेसेंटल सेल सरफेस, और इस प्लेसेंटल सेल सरफेस के ऊपर अपनी IgG antibody के रिसेप्टर प्रेजेंट हैं, जिनको बोला FcRn। FcRn का मतलब होता है neonatal receptor of Fc portion of IgG type की एंटीबॉडी, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, मतलब कि जो अपनी IgG होते हैं उसका FC portion होता है, उसका रिसेप्टर प्रेजेंट है यहाँ पे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये एंटीबॉडी आएगी, क्या करेगी यहाँ पे ये एंटीबॉडी आएगी और बाइंड होगी, और यहाँ प्लेसेंटा से होते हुए यहाँ कहाँ आ जाएगी, फीटस के अंदर। कहाँ आ जाएगी, फीटस के अंदर। और याद रखने वाली चीज है कि यहाँ पे होता है एंडोसाइटोसिस। यहाँ पे क्या होता है, मैं दिखाई नहीं दे रहा तो मैं बोल रही हूँ, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे एंडोसाइटोसिस प्रोसेस के द्वारा क्या होती है, ये अंदर आती है, ठीक है। ये ऐसे होती है अपनी, ये ऐसे एंटीबॉडी मदर से फीटस में क्या आती है, प्लेसेंटा को क्रॉस करते हुए आती है। एंडोसाइटोसिस क्या होता है वो समझ लो एक बार, कि जो एंडोसाइटोसिस प्रोसेस है, ठीक है, वो क्या होता है। जैसे ये है अपनी प्लेसेंटल सेल सरफेस या प्लेसेंटल सेल, अरे याद रखना, जो IgG antibody के जो रिसेप्टर होते हैं वहां पे प्लेसेंटा की सेल्स के ऊपर प्रेजेंट होते हैं, प्लेसेंटल सेल। जैसे यहाँ पे प्रेजेंट था अपना ये रिसेप्टर्स, ठीक है, यहाँ पे प्रेजेंट है ये रिसेप्टर, ठीक है, यहाँ पे प्रेजेंट है रिसेप्टर, ये क्या है, FcRn, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एंटीबॉडी बाइंड है, एंटीबॉडी कैसे बाइंड है यहाँ पे, ये बाइंड है, ठीक है, ओके। अब देखो क्या होगा, जब ये अंदर जाएगी, ये जब अंदर आएगी, ठीक है, तो कैसे आएगी, ये हो गया उल्टा, क्या रिसेप्टर, रिसेप्टर क्या हो गया उल्टा, और एंटीबॉडी भी क्या हो गई यहाँ पे, ऐसे की ऐसे उल्टी हो गई, ठीक है, ऐसे की ऐसे क्या हो गई, मतलब ये नहीं है कि यहाँ बाइंड करा तो बाइंड करते हुए ऐसे कैसे आ गई, नहीं, यहाँ से उल्टी होके अंदर आएगी। इसी प्रोसेस को यहाँ पे बोला है अपन ने एंडोसाइटोसिस। क्या बोला है इस प्रोसेस को यहाँ पे, एंडोसाइटोसिस, ठीक है। देखो थोड़ा डायग्राम बड़ा हो गया तो तुम लोगों को इसको एक एक चीज को समझना है। चलो मैं दोबारा समझा देती हूँ, ठीक है, कैसे कि ये अपना फीटस है, मैंने लिखा है यहाँ पे क्या है अपना फीटस, नहीं दिख रहा तो मैं नीचे लिख देती हूँ, ये है फीटस और ये है प्लेसेंटा, और ये जो लाइनिंग है ये मदर का पेट है, ये जो लाइनिंग है ये क्या है, मदर का पेट है, और मदर के अंदर प्रेजेंट है IgG टाइप की एंटीबॉडी। अब देखो यहाँ पे ये जो प्लेसेंटल सेल सरफेस है उसके ऊपर कुछ रिसेप्टर प्रेजेंट है जिनको बोला FcRn, ठीक है। अब ये IgG antibody के रिसेप्टर प्रेजेंट है इसके FC portion के, तो यहाँ आके ये बाइंड होगी और यहाँ पे एंडोसाइटोसिस प्रोसेस के द्वारा ये अंदर जाता है, ठीक है। यहाँ पे आ गई IgG टाइप की एंटीबॉडी, ठीक है, यहाँ पे एंडोसाइटोसिस करी। अब मैं बता रही हूँ कि एंडोसाइटोसिस कैसे होता है, ठीक है। अब यहाँ पे जो एंडोसाइटोसिस है वो कैसे होता है कि देखो यहाँ पे ये रिसेप्टर था, एंटीबॉडी ने बाइंड करा तो ऐसे भी आ सकता है, ये ऐसे की ऐसे, लेकिन ये उल्टा होके आता है। कैसे आता है, उल्टा होके आता है, और उसी प्रोसेस को बोल रहे हैं एंडोसाइटोसिस या एप, ये जो भी एंटीबॉडी को अंदर ले रहा है, प्लेसेंटल सेल के ऊपर रिसेप्टर प्रेजेंट है। ये हो गया अपना पूरा कि ऐसे प्लेसेंटा को क्रॉस करती है। तुम लोग इसको एक एक को समझो कि कैसे करती है, फिर अपन आगे बढ़ते हैं एंटीबॉडी की तरफ।
ठीक है, यहाँ तक सभी को समझ आ गया ये, ठीक है, यहाँ तक समझ आ गया। ओके, इसका स्पेसिफिक फंक्शन समझ आ गया कि क्या क्रॉस कर सकती है, प्लेसेंटा को क्रॉस कर सकती है। ओके, तो नेक्स्ट पढ़ते हैं अपन, इसी का एक और स्पेसिफिक फंक्शन है कि जो आईजी जी antibody होती है, कौन सी, आईजी जी antibody होती है, वो करती है एक फंक्शन एक्ट एज ऑप्सोनिन। कैसे करती है, एक्ट एज ऑप्सोनिन। पहली बात तो तुम्हें ऑप्सोनिन का मतलब समझना पड़ेगा, ठीक है। देखो ऑप्सोनिन का मतलब होता है कि एक antibody, ऑप्सोनिन का मतलब है antibody, ठीक है, कि एक antibody जो बैक्टीरिया या पैथोजन को बाइंड करके अपनी फैगोसाइटिक सेल या मैक्रोफेजेस तक लाती है, उस antibody को बोलते हैं ऑप्सोनिन, और इस पूरे प्रोसीजर को बोलते हैं ऑप्सोनाइजेशन, ठीक है। प्रोसीजर को क्या बोलते हैं यहाँ पे, ऑप्सोनाइजेशन। समझ आ गई, ऑप्सोनाइजेशन, ठीक है। देखो कैसे कि ऑप्सोनाइजेशन का मतलब है, जैसे देखो ये है अपनी कोई भी फैगोसाइटिक सेल, ओके, ये मान लो यहाँ पे कौन सी सेल है, ये लिख देती हूँ, या मैक्रोफेज या फैगोसाइटिक सेल। कौन सी सेल है यहाँ पे, मैक्रोफेज या फैगोसाइटिक सेल। अब देखो यहाँ पे फैगोसाइटिक सेल के ऊपर क्या है, एक रिसेप्टर प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है यहाँ पे, एक रिसेप्टर प्रेजेंट है। इस रिसेप्टर का नाम है IgGR। IgGR receptor, R का मतलब है रिसेप्टर, IgG का रिसेप्टर प्रेजेंट है, ठीक है। अब देखो एक antibody, मान लो ये है IgG antibody, और इस antibody ने यहाँ पे बैक्टीरिया को कर रखा है बाइंड। बेचारा उदास हो गया बैक्टीरिया, क्यों कर रखा है इसने, बाइंड कर। अब ये antibody इन बैक्टीरिया को बाइंड करके पकड़ के लेके आएगी फैगोसाइटिक सेल के ऊपर। क्यों लेके आएगी, याद रखो क्यों लेके आएगी, क्योंकि इस IgG antibody के रिसेप्टर यहाँ फैगोसाइटिक सेल के ऊपर प्रेजेंट है, ठीक है, ये चीज याद रखो। तो ये यहाँ से इसको पकड़ के लाई और यहाँ आके इसको बैठा दिया, क्या कर दिया इसने यहाँ पे आके इसको बैठा दिया। तो ये किसकी तरह एक्ट कर रही है, ऑप्सोनिन की तरह एक्ट कर रही है। ये है अपनी IgG antibody और ये है अपना बैक्टीरिया, ठीक है, ये है अपना कोई भी बैक्टीरिया। तो समझ आया कि IgG type की antibody ऑप्सोनिन की तरह वर्क करती है। ऑप्सोनिन का मतलब होता है कि एक antibody के द्वारा किसी भी बैक्टीरिया या वायरस को बाइंड करके अपनी फेगोसाइटिक या जो मैक्रोफेजेस सेल है वहां तक लेके आना, उस प्रोसेस को बोलते हैं और उस antibody को बोलते हैं ऑप्सोनिन। तो अपनी IgG type की antibody क्या करती है, ऑप्सोनिन की तरह फंक्शन करती है, ठीक है। ये अपनी IgG type की antibody थी। एक बार रिवीजन कर लेते हैं कि IgG type की antibody मेजर सीरम इम्यूनोग्लोबुलिन होती है, ठीक है। क्या होती है, मेजर, सबसे ज्यादा पाई जाने वाली सीरम इम्यूनोग्लोबुलिन होती है, जैसे 80% पार्ट बनाती है अपने टोटल सीरम इम्यूनोग्लोबुलिन का। अब मैंने बताया था कि जब भी कोई भी फॉरेनर पार्टिकल अपनी बॉडी में आती है तो सबसे पहले बनती है IgM type की antibody और सेकेंडरी बार बनती है अपनी IgG type की antibody. तो अपन कह सकते हैं कि जो IgG type की antibody है वो सेकेंडरी इम्यून रेस्पॉन्स करती है, ठीक है। अब अपनी जो IgG है, जैसे IgM भी अलग अलग फॉर्म्स में प्रेजेंट थी, वैसे ही IgG type की antibody मोनोमर फॉर्म में प्रेजेंट होती है। मैंने बताया सिर्फ मोनोमर एक ही फॉर्म में प्रेजेंट होती है अपने सीरम के अंदर। ये चीज यहाँ तक समझ आई। फिर मैंने बताया कि जैसे कल अपन ने पढ़ा था IgM type की antibody कॉम्प्लीमेंट सिस्टम्स को कैसे एक्टिवेट कर दिया, सेम फंक्शन IgG type की antibody भी करती है। कैसे करती है ये अभी अपन ने समझ लिया, ठीक है। फिर था नेक्स्ट कि IgG टाइप की antibody एक और फंक्शन करती है जिसको बोलते हैं न्यूट्रलाइजेशन। जैसे कल अपन ने IgM में भी पढ़ा था न्यूट्रलाइजेशन होता है, क्या होता है कि कोई भी बैक्टीरिया, वायरस या टॉक्सिन्स का सेल तक पहुंचने से पहले एक antibody के द्वारा उसको न्यूट्रलाइज कर देना, और उसी antibody को अपन ब्लॉकिंग antibody भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि वो वायरस टॉक्सिन्स को पहले ही ब्लॉक कर चुकी है, तो अपनी जो सेल है पहले लाइव थी और बाद में भी क्या रहेगी, लाइव ही रहेगी। इस प्रोसेस को बोलते हैं न्यूट्रलाइजेशन, ठीक है। एक इसका सॉरी दो मेन फंक्शन होते हैं अपने IgG antibody के। पहला था कि only one type of immunoglobulin जो क्या कर सकती है, प्लेसेंटा को क्रॉस करके मदर से फीटस में आ सकती है। अब अपन से कोई पूछे कि मैटरनल antibody कौन सी होती है जो अपन को मदर से मिलती है, वो होती है IgG type की antibody. जैसे कैसे क्रॉस करती है ये अपन ने देख लिया, ठीक है। कैसे क्रॉस करती है कि जो प्लेसेंटल सर्फ जो प्लेसेंटा की सरफेस पे जो सेल्स प्रेजेंट होते हैं, प्लेसेंटल सेल्स, उनके ऊपर क्या होता है, अपनी आईजीजी टाइप एंटीबॉडी के एफसी पोर्शन के रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। इसीलिए क्या होती है कि वो रिसेप्टर से बाइंड होके एंडोसाइटोसिस प्रोसेस के द्वारा क्या होती है, मदर से फीटस में चली जाती है प्लेसेंटा को क्रॉस करते हुए, ठीक है। नेक्स्ट फंक्शन था अपना और लास्ट कि आईजीजी टाइप की एंटीबॉडी एक्ट करती है ऑप्सोनिन की तरह। किसकी तरह एक्ट करती है? ऑप्सोनिन की तरह एक्ट करती है। ऑप्सोनिन का मतलब होता है कि एक एंटीबॉडी कोई भी बैक्टीरिया एंटीजन को बाइंड करके अपनी फैगोसाइटिक सेल तक लेके आती है, ताकि फैगोसाइटिक सेल या मैक्रोफेजेस उसको क्या कर सके, एंगल्फ कर सके। तो उसको क्या करती है, फैगोसाइटिक सेल लेके आती है। ये था अपना आईजी आईजीजी टाइप की एंटीबॉडी। अपने दो इम्यूनोग्लोबुलिन पढ़ लिए, आईजीएम और आईजीजी। नेक्स्ट अपन पढ़ने वाले हैं आईजीए एंटीबॉडी, जो अपन नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक सभी को बाय बाय। मैंने पहले भी कहा है कि अपन इनका थ्योरी ये है अपना रफली जो समझना है, डायग्रामेटिक। देखो डायग्राम भी इंपॉर्टेंट है समझने के लिए और कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए, यही अपन लैंग्वेज में पढ़ेंगे, ठीक है। थ्योरी भी मैं क्लियर करवाऊंगी बकायदा पीडीएफ से कि ऐसे ऐसे तुम्हारी antibodies होती है। तब तक के लिए thank you so much.